हेलो फ्रेंद्स आज हम बनाएंगे सांबर वेलकम टू इद निक, ट्रेजिशनल रेस्पीज, वेजिटेरियन रेस्पीज वे हेल्ट टिप्स के लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें घर में बहुत ही इजी वे में हम सांबर बनाएंगे सांबर बनाने के लिए तीन चौथाई कप अरहर की दाल, जिसे तूर दाल भी कहते हैं उसको अच्छे से वाश करके कुकर में डाल लेंगे अब हम इसमें पानी डाल लेंगे, मैंने जितनी दाल ली थी उससे तीन गुना पानी डाला है डाल में दो तीहाई चमच नमक, एक चथाई चमच हर्डी डाल कर इसे एक विसल लगवा लेंगे जब तक डाल में विसल लगती है तब तक हम इसके लिए सबजें रेडी कर लेते हैं मैंने यहाँ पर थोड़े बैंगन, घिया और गाजर ली है, आप कोई भी सबजी ले सकते हैं डाल को एक विसल लगवा ली है, अब हम इसमें वेजेटेबल्स डाल लेंगे सबजीयों को बहुत चोटा ना काटें यह हमने बैंगन डाल लिए, अब हम इसमें कटी हुई गाजर डाल लेंगे आखिर में हमने इसमें कटा हुआ घिया भी डाल दिया है इसमें एक कप पानी और डाल कर इसे दो विसल लगवा लेंगे दो विसल लग गए हैं और कुकर खुल गया है अब हम कठी से इस तरह से थोड़ा सा दाल को मिक्स कर लेंगे अगर हम सब्जियों को पहले ही दाल के साथ डाल लेते तो ये ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती है सांबर में जब सब्जी थोड़ी हल्की से क्रंची होती है तभी खाने का मज़ा आता है अभी हम सांबर की कंसिस्टेंसी अर्जेस्ट कर सकते हैं वैसे सांबर पतला ही होता है सांबर को मैंने अच्छे से घोट लिया है अब हम तड़का लगा लेते हैं मैंने अभी इसमें और पानी नहीं डाला है हम बाद में पानी डाल लेंगे आईल गरम करके उसमें आधा चमच राई डाल लेंगे फ्लेम को लो मीडियम रखा है राई चटक गई है अब हम इसमें दो सुखी लाल मिर्स डाल लेंगे आठ से दस कड़ी पत्ते डाल लें एक से दो जुटकी हींग मसाले भुन गए हैं अब हम इसमें एक कटा हुआ प्याज डाल लेंगे प्याज को हलका ब्राउन होने तक भुनेंगे प्याज भुन गए हैं अब हम इसमें एक बारी कटा हुआ टमाटर डाल लेंगे प्याद सौफ्ट होने में टाइम लगा रहे हैं तो हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देते हैं जिससे कि ये जल्दी से पक जाएंगे हम सांबर में नमक पहले ही डाल चुके हैं इसलिए अब हम बस थोड़ा सा ही नमक डाल रहे हैं एक बार अच्छे से mix करके इसे ढख लेंगे और low flame पर पकाएंगे हमने ढखकर 2 मिनट के लिए टमाटर पका लिए हैं अब इन्हें इस ताइप करते हुए पकाएंगे टमाटर पक गए हैं अब हम इसमें लाल मिर्स पाउडर डाल लेंगे आप अपने स्वादानसा लाल में इस्ट डालें दो से तीन सेकंड्स के लिए इसे भून लेंगे अब हम सांबर को कड़ाही में पल्टा लेंगे इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप देख सकते हैं कि सांबर अभी थिक है हम इसमें पानी डाल लेंगे मैंने इसमें एक कप पानी डाल लिया है अब हम इसमें एक चम्मच सांबर मसाला डाल कर अच्छे से मिक्स कर लेंगे मैंने यहां होममेट सांबर मसाला यूज किया है सांबर मसाला बहुत ही एजिली मार्केट्स में अवेलेबल है पर आप इसे घर में भी बहुत ही आसानी से बना सकते हैं घर में सांबर मसाला बनाने कई वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है आखिर में मैं इसमें खटाई के लिए इमली का पानी डाल रही हूँ लगबग एक चौथाई कप इमली का पानी मैंने इसमें डाला है इमली का पानी बनाने के लिए आप लगबग आधे घंते के लिए इमली को पानी में भिगो दें फिर इसके बीज को निकाल लें और पल्प को चानके यूज कर लें अगर आपके पास इमली ना हो तो आप खटाई के लिए आम्चूर भी डाल सकते हैं अब हाई फ्लेम पर संबर को एक उबाब लाने दें संबर उबल गया है अब हम इसे ढगकर एक से दो मिनिट के लिए लो फ्लेम पर पका लेंगे दो मिनिट के बाद हमारा समबर रड़ी है इसे इडली वड दोसे के साथ गर्मा गर्म सर्व करें अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक वशेर भी करें थैंक्स फॉर वाचिंग